हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो दे चैनल चलो लेर्ण करते हैं मेरा नाम है मनीशा आज हम लोग पढ़ेंगे फ्रेक्शन के बारे में तो चली समझते हैं जैसे दा नमबर आप दो फॉर्म ए बाई बी ठीक है जैसे ए बाई बी यह हो गया फ्रेक्शन के रूप में तो वेर ए एंड बी आर नेच्रोल नमबर्स और नोन एज फ्रेक्शन ठीक है ए और बी क्या है नेच्रोल नमबर्स जहां रहे हैं जिसे नेच्रोल नमबर्स क्या होते हैं 1, 2, 3, 4, ठीक है, इस तरह से चलते जाएगा, तो वो natural numbers कहलाते हैं, इस पे minus 2, point, यह सब नहीं आता है, ओके, तो यह natural numbers कहलाया, और whole numbers, जो 0 से start हो, 0, 1, 2, 3, यह सब whole numbers में आते हैं, तो fraction में A और जो B होते हैं, वो natural numbers होते हैं, और A by B के रूप में जो लिखे जाए, तो वो fraction कहलाते हैं, तो सबसे पहले जिसे माल लिया, हमने A अगर माल लिया, 3 है, और B अगर माल लिया, 4 है, ठीक है, यह natural numbers भी है, ओके, तो 3, यहाँ पर जो 3 है, वो कहलाएगा, numerator, ओके, और 4 कहलाएगा, denominator, निम रीकस और ओगया, और यह हो गया, denominator, हिंदी में इसे क्या कहते हैं, इसे हिंदी में क्या कहते हैं UNS और इसे कहते हैं हर fraction जो है वो बहुत सारे होते हैं decimal fraction आता है vulgar fraction आता है तो पहले मैं बात करूंगी decimal fraction के बारे में decimal fraction इस fraction को देखिए 3 by 10 6 by 100 तो यह क्या हो गया decimal fraction हो गया अब 0 को ही अगर हम हटा देते हैं 0.3 हो जाता है ना एक 0 का मतलब है वो उपर जाकर एक नमबर के पहले पॉइंट पड़ता है और इसी तरह 2 0 है तो 2 नमबर के पहले पड़ता है यही रूल है इसका ओके यह 2 0 है तो क्या हो जाएगा 0.26 ठीक है तो यह जो है वो decimal fraction कहलाता है इसी तरह 1000 रहेगा तो 3 0 रहेगा तो 3 नमबर के पहले decimal हो जाएगा अब vulgar fraction क्या होते है अब fraction whose denominator is the whole number ठीक है इसका ओलड़ फॉलगर fraction जैसे 2 बाई 8 हो गया ओके यह सब जो denominator है वो whole number है whole number में आ जाएंगे 4 by 12 हो गया इसाब तो इसे हम क्या कहेंगे वलगर fraction हमते proper fraction क्या होते है पी यार पी यार proper fraction whose numerator is less than its denominator मतब numerator जो है वो less रहे denominator से समझ रहे है यानि अंस कम रहे इसके हर से ठीक है जैसे 5 by 11 यह है numerator यह है denominator ठीक है तो यह जो है numerator जो वो कम है ना denominator से तो यह यही proper fraction का होता है definition कि जब numerator denominator से less रहे कम रहे तो वो proper fraction में आता है 5 by 11 हो गया 15 हो गया इस तरह से यह सब क्या है proper fraction में आ गया इसी तरह improper fraction ठीक इसके opposite हो जाएगा जिसमें numerator ज़्यादा रहे denominator से तो वो improper fraction में आ जाएगा a fraction whose numerator is more than or equal to its denominator मतलब ज़्यादा भी हो और equal भी हो तो वो improper fraction में आ जाएगा ठीक है जैसे 41 by 38 okay 41 जो है numerator जो है वो इससे ज्यादा है है ना ज्यादा है तो यह improper fraction में आ जाएगा अगर हम 42 by 42 करें यह भी improper fraction में आएगा मतलब अगर numerator ज्यादा रहे denominator से तो भी और equal भी रहे तो भी वो improper fraction में आएगा ठीक है तो अभी तक हमने क्या पढ़ा था decimal fraction पढ़ा था जिसमें कि zero denominator में होता है जिसका क्यों 100,000 जिसका क्यों decimal हो जाता है उपर जाके तो वो decimal fraction में आया उसकी बाद हमने पढ़ा था बल्गर fraction जिसका denominator whole number रहता है ठीक है proper fraction जिसमें है कि numerator denominator से कम रहता है तो वो proper fraction और improper fraction में ठीक अपोजिट numerator जब denominator से जादा रहे या फिर equal रहे तो वो improper fraction में आ गया मिक्स fraction मिक्स fraction क्या होते है इस तरह से ले सकते है यह देखिए इस तरह से यह mix fraction आ गए ठीक है यहाँ पर यह multiply हो जाता है फिर जो आता है उसमें add हो जाता है ठीक है तो यह जीसे 4 into 1 plus 2 by 4 इस तरह से तो 4 into 4 4 5 6 by 4 यह इसका fraction हो गया इसका ठीक है इस तरह से यह mix fraction हो गया फिर यह multiply हुआ यह यानि 2 into 5 हुआ और इसमें प्लस 3 add हो गया यह फिर यह जो 5 है यह इस तरह से लिखाया तो क्यों जगा 5 तो जगा 10 10 प्लस 3 13 by 5 तो यह जो है यह mix fraction कहलाएगा ठीक है यह mix fraction कहलाएगा यह भी ध्यान दीजेगा कि जब भी mix fraction को हम इस वाले fraction में change करेंगे तो वो हमेसा improper fraction ही बनेगा improper fraction में क्या था कि जो numerator है वो denominator से ज़्यादा होता है तो देखिए हर किसी में इसमें आपको ज़्यादा ही आ रहा है numerator denominator से ज़्यादा ही आ रहा है तो जो mix fraction है जब हम इसको solve करते हैं तो यह improper fraction में ही change होगा तो इससे बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं जैसे इस तरह से mix fraction दे दिये जाते हैं और उन्हें बोला जाता है improper fraction में change करने के लिए तो इसी तरह से यह इसका solution होगा फिर आपको इस तरह से दे दिया जाएगा और बोला जाएगा कि इसके इसे mix fraction में change करें अब इसे mix fraction में कैसे change करेंगे मैं आपको यह बता देती हूँ अब जैसे question में दिया रहे कि 38 by 7 चली मैं यह example ले लेती हूँ 38 by 7 इसे आप mix fraction में convert करें तो इसे हम कैसे convert करेंगे तो बस इसे divide करना रहता है ठीक है तो 38 है तो 75 होगा और 7, 6, 42 होता जो कि ज़्यादा हो जाएगा और 35 होगा यहाँ पर तो यह हो गया 3 अब देखिए यह remainder बचा क्या 3 तो यही हम क्या करते है इसे यह 5 जो है वो इस तरह से यहाँ लिखेंगे और 3 by 7 इस तरह से यह देखिए यह mix fraction में change हो गया यह में ले लेती हूँ 8 by 3 ठीक हो गया तो 3, 2, 6 तो क्या हो जाएगा mix fraction में इस तरह से ठीक है यह यहाँ हो गया और 2 by 3 यहाँ हो गया तो यह mix fraction में इस तरह से change हो गया अब अगें आपको जिसे check करना answer कि answer मेरा सही है या नहीं तो आप इसे फिर multiply करके देख लीजिए जिसे 3 into 2 और यह plus 2 by 3 ठीक है तो हो आप इस तरह से चेक भी कर सकते हैं 7535 यहां में डारेक्ट मुल्टिप्लाय मैंने कर दिया है प्लस 3 by 7 38 by 7 ठीक है तो यह आ रहा है तो इस तरह साब answer check भी कर सकते हैं अब देखिए है एक वैलियन फ्रेक्शन ठीक है एक वैलियन फ्रेक्शन क्या होते हैं जैसे suppose मैंने नंबर ले लिया ठीक है किस तरह से मैंने नंबर ले लिया अगर तो इसमें देखिए आप जब कट करोगे तो आपको सेम नंबर सेम फ्रेक्शन मिलेगा जैसे 3 by 4 है यह तो हो गया अब देखिए मैंने काटा अगर 2 3 जा 6 2 4 जा 8 सेम मिल गया ठीक है 3 3 जा 9 3 4 जा 12 ठीक है जब आप इसको करोगे solve तो इस तरह से जब आपको सेम फ्रेक्शन मिले ना तो वह एक वैलियन फ्रेक्शन जिसमें डीनवियन नम्रीयटर जुह हो बिलकोली सेम रहता है ठीक है टेक्छाऊ का लाते हैं वह लाइफ प्रेक्शन कहलाते है बार रीघ्टर हो टीब यह को आप स retr pages सेम्ट Calendar और바 ऐसे हो जिटिक है जैसे हो जाएंगे लाइक फ्रेक्शंस में आप यह भी नोटिस करोगे कि लाइक फ्रेक्शंस की जो हम बात करते हैं तो वह ग्रूप में होता है तभी हम मतलब उसको पहचान सकते हैं कि लाइक फ्रेक्शंस है कि अनलाइक फ्रेक्शंस है कि एक्वेलियेंट फ्रेक्शंस है अब fractions पर जब तो ग्रूप में नहीं होगा आप उसे नहीं पहचान सकते हैं ठीक है तो equivalent fractions के लिए भी इस तरह से fractions group में होने चाहिए तब भी आपको पता चलेगा कि हाँ यह जो है वो equivalent है कट करने पर same आपको fraction आ रहे हैं पर unlike fractions के आप ठीक इसके opposite उसका denominator बिल्कुल ही different रहता है ठीक है फ्रेक्शन्स having different denominator are called unlike fractions लेकिन यह ज़रूरी नहीं कि इसका numerator भी same हो मतलग opposite कहने का मतलग है कि numerator भी different हो और denominator भी different हो unlike fractions में आप two by five ले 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 seven by three ले ले ठीक है तो यह सब क्या हो जाएगा यह आजाएंगे unlike fraction में ठीक है और यह हो गया like fraction जिसमें denominator same है कुछ questions ले लेते हैं अब जिसे दिखिए मैंने question दिया है convert the fractions ठीक है seven by six eight by nine nine by twelve into like fraction like fraction में क्या था तीनो जो denominator वह सेम होने चाहिए लेकिन इसमें अलग अलग है इससे हमें like fraction में change करना है इसका मतलब denominator वह हमें तीनो सेम होने चाहिए ऐसा कर देना है ठीक है तब इसे हम कैसे solve करेंगे देखिए जिसी देखिए पहले मैंने क्या किया कि यह lcm इसका निकाल दिया six nine 12 का lcm निकाला ठीक है three two six three three nine three four 12 three two one जो इस तरह से करके यह 36 आया तो हमने यहां लिख दिया lcm of six nine 12 is equal to 36 अब क्या करेंगे now seven by six is equal to देखिए हमें उपर वाले पर ध्यान नहीं देना है सबसे पहले नीचे वाले को इस तरह से करना है कि 36 आजाए जैसे six है तो six से multiply करेंगे तो 36 आएगा ठीक है तो पहले क्या करेंगे हम इसे लिख लेंगे जिसे सहुलियत हो ठीक है मैं आपके लिए बोल रही हूं कि सहुलियत हो जिससे आप तुरंट जट से कर दें तो six 36 यही six हमें उपर लिख देना है तो seven six आ फोटीटू ठीक है देखिए जैसे मैंने क्या किया जैसे मैं आपको बता रही हूं यह nine by twelve में लेके ठीक है तो 12 मेंने पहले लिख दिया ठीक है ट्वैल्ब थी जब पहले में करूँगी 36 आ जाए तो 12 ठीक होता है तो पहले मैंने थी लिख दिया उसके बाद में nine को three से multiply कर दिया मैंने मतलब इसमें दिमाग ना खर्च करके पहले सीधे हमें क्या करना है कि नीचे वालों जो है वह किस तरह से 36 आ जाए क्या इनों में सेम आ गए तो हो गए यह लाइक फ्रेक्शन तो इस तरह से हम लिख सकते हैं कि क्लियर ली 42 x 36, 32 x 36, 27 x 36 आ लाइक फ्रेक्शन अब देखिए फ्रेंड्स मैंने दूसरा क्वेश्चन लिया है कंपेर दा फ्रेक्शन जैसे बहुत सारे फ्रेक्शन कंपेर करने में आते हैं ना क्वेश्चन कौन सा छोटा है कौन सा बढ़ा है इसे मैंने लिए 2 x 5, 7 x 3 तो इसे हम सॉल्फ कैसे करेंगे देखिए by cross multiplication we have इस तरह से हम लिखेंगे by cross multiplication यान cross multiplication कहने का मतलब है is 2 x 3, 5 x 7 तो we have 2 x 3 is equal to 6 and 5 x 7 is equal to 35 but 6 less than 35 है ना 6 तो छोटा है 35 से तो 6 जब छोटा है 35 से तो 2 x 5 कहीं था 6 आ रहा था यह जो 2 है यहीं से तो है तो यह जो है 2 x 5 आ जाएगा 2 x 5 छोटा है 7 x 3 से ठीक है अब समझ रहें ना 2 x 3 6 आया तो यह 2 जो है वो इस fraction से लिया गया है तो इस fraction से लिया गया है तो यह इसलिए हम 2 x 5 छोटा हो जाएगा 7 x 3 से तो friends वीडियो यहीं end होता है second part में इससे related और भी questions लेकर के आऊंगी जिससे आपको और समझने में आसानी हो और fractions के बहुत सारा questions आप solve कर सकें तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज आप इससे subscribe, like, share जरूर करिएगा like जरूर कर दीजिएगा जिनने subscribe नहीं किया है वो subscribe भी जरूर कर ले ओके फिर thank you, thank you for watching